Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और अभी आपको पता है SEBI का शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है, RBI का भी टेंटेटिव डेट्स आपको पता है। अगर एक महीने पहले आप किसी को पूछते तो लोग परेशान थे। क्यों? क्योंकि RBI का नोटिफिकेशन के बारे में पता नहीं था और SEBI के नोटिफिकेशन के बारे में पता नहीं था, तब भी परेशान थे और लोग अब भी परेशान हैं। तो कुछ लोगों का आदत होती है किसी भी कंडीशन में परेशानी ले, ले लो, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हर सिचुएशन में हैप्पी रहते हैं। कुछ लोग ऐसे सोच रहे थे कि अच्छा है टाइम मिलेगा, नोटिफिकेशन नहीं आया तो भी वो खुश थे, और अभी वो डबल खुश हो गए। तो आप देखो आप किस कैटेगरी में आते। चलो यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि मुझे ना काफ़ी कल मैंने एक वर्कशॉप किया था। अगर आप देखेंगे जैसे मान लीजिए कोई इंजीनियर प्लस एमबीए फाइनेंस है, आपको पता है ये बहुत कॉमन कॉम्बिनेशन है, मैं भी इसी कॉम्बिनेशन से आता हूँ, इंजीनियर प्लस एमबीए फाइनेंस। तो ऐसे जो लोग हैं इंजीनियर प्लस एमबीए फाइनेंस, ये चार चार पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। RBI के दो पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और SEBI के भी दो, मैं कहता हूँ दो नहीं तीन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैक्सिमम SEBI के लिए हम दो पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि कुछ लोग ऐसे हैं कि जो चार पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो हमें ये सोचना चाहिए कि अगर मेरे पास चार ऑप्शन हैं, मैं कहाँ पे अप्लाई करूँ, तो मुझे इसमें से प्रैक्टिकली दो देखना चाहिए। अगर मेरी कैपेसिटी है, मेरा पढ़ाई हो चुका है पहले, मैं उस बैकग्राउंड से हूँ, तो मैं दो का प्रिपरेशन कर सकता हूँ। अदरवाइज फिर आप ये भी कर सकते हैं कि नहीं, मैं, मैं इतना टेंशन नहीं ले सकता हूँ। ऑलरेडी आपको पता है कि लोगों को एक एग्जाम है ना, इतने सारे लोग हैं वो तो एक एग्जाम करने के कंडीशन में नहीं है। मुझे इतने सारे लोग बोलते हैं कि सर RBI Grade B अब इतने कम दिन में कैसे करें, SEBI इतने कम दिन में कैसे करें। मतलब लोग एक का ऑप्शन भी लोग बहुत लोगों को बहुत डिफिकल्ट लग रहा है, तो ये दो तीन चार का ऑप्शन तो बहुत लोगों को इम्पॉसिबल ही लगेगा। तो ये सिचुएशन है। देखो यहाँ पे डिसीजन मेकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। नाबार्ड के टाइम पे भी आपको पता है, नाबार्ड में तो एक ही ऑप्शन है, NABARD is very easy in case of decision making, क्योंकि वहाँ पे आप एक तो एमबीए फाइनेंस है तो आप फाइनेंस के लिए अप्लाई करो या जन-, जर्नलिस्ट के लिए करो। वहाँ पे वो डिसीजन लेना पड़ेगा कि जर्नलिस्ट के लिए करना है या, अ, फाइनेंस के लिए करना है, जर्नलिस्ट के लिए करना है या IT के लिए करना है, कोई, क्योंकि कोई भी एक डिसाइड करना है। तो वो एक डिसीजन मेकिंग हो जाने के बाद फिर आपको पढ़ाई करनी है। लेकिन यहाँ पर डिसीजन मेकिंग तो हो ही नहीं रही बच्चों की। डिसीजन मेकिंग में तो बहुत प्रॉब्लम है। सर मैं IT से भी हूँ और मैं, अ, जर्नलिस्ट के भी दे सकता हूँ, तो मैं क्या करूँ? तो यहाँ पे हम देखेंगे और मैं यहाँ पे आपको एक एलिजिबिलिटी मैट्रिक्स भी दिखाऊंगा। एलिजिबिलिटी मैट्रिक्स का मतलब है एक टेबल जैसा कि उसमें कौन-कौन टाइप के बैकग्राउंड के लोग कहाँ-कहाँ एलिजिबल हैं। तो आपको ये डिसीजन लेना है और मैं बताऊंगा कि यहाँ पर कौन सा एग्जाम डिफिकल्ट। देखो इसका जेनेरिक आंसर नहीं होता है। अगर मैं पूछूं यूपीएससी का एग्जाम ईजी है डिफिकल्ट है, ये जेनेरिक आंसर नहीं है। आपके लिए ईजी है डिफिकल्ट है वो आपको पूछना है। हमें क्या करना है, दुनिया के लिए क्या है, करेक्ट। क्योंकि हमारे कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं, मतलब गिने चुने स्टूडेंट हैं दो चार, जिन्होंने तीनों एग्जाम निकाला है, RBI भी निकाला, SEBI भी निकाला, अ, नाबार्ड भी निकाला, एक ही अटेम्प्ट में निकाला। दो दो निकालने वाले तो बहुत है और सिंगल निकालने वाले तो हज़ार के ऊपर होंगे। तो ये जर्नलिस्ट नहीं करना है, आपको देखना है which exam is difficult. I am not going to tell you the generic answer, क्योंकि ये हर एक के लिए अलग है।
आपको देखना है कि भाई आपके लिए कौन सा है ईजी है, कौन सा डिफिकल्ट है, बेस्ड ऑन योर बैकग्राउंड, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको सिलेबस भी दिखाऊंगा, क्योंकि कल के वर्कशॉप में दो, दो सौ लोग थे, वहाँ पे बहुत लोगों ने क्वेश्चन पूछा, सर जर्नलिस्ट का सिलेबस क्या है, आईटी का क्या है, रिसर्च का क्या है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का क्या है, राजभाषा यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज का है उसका क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे, मैं आपको एक मेंटल फ्रेमवर्क दूंगा, उसके बेस पे आपको डिसीजन लेना है। मैं नहीं कह सकता कि भाई यूपीएससी का एग्जाम ईजी है, RBI ईजी है, आप बोलेंगे भाई मेरे लिए तो डिफिकल्ट है। तो आपको आपके लिए क्या है वो देखना है। हमें कुछ लोग हो सकते हैं जिनके लिए तीनों भी ईजी है, कुछ लोग चार भी एग्जाम देंगे, depending upon the capacity, correct. तो ये मेंटल मॉडल है, ये बहुत अच्छे तरीके से आपको सोचना है। यहाँ पे ही 90% लोग यहीं पे फंस जाएंगे। ये जो चार चार ऑप्शन मिलेंगे ना, यहाँ पे बहुत लोग फंस जाने वाले हैं। मैंने देखा है, मुझे इतने सारे मैसेज आए, यहाँ पे फंस गए लोग, ठीक है। तो ये इंट्रोडक्टरी होगा और यहाँ पे ना ये लोगो जो है ओल्ड वाला ही मुझे पसंद आया तो मैंने वही रखा, चेंज नहीं किया, तो आप उतना एडजस्ट कर लीजिए। चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये है हमारे रिजल्ट, ठीक है, RBI के, SEBI के, नाबार्ड के पिछले तीन साल के, लीगल के देखो, आईटी के देखो, बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे रिजल्ट आया है। ऑल इंडिया नंबर वन इंस्टीट्यूट है ixamBee रेगुलेटरी बॉडी के लिए। अगर आपको कोई यहाँ पे जानकारी चाहिए तो आप यहाँ पे कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो चलो ये देखते हैं। यहाँ पर जैसे मैं बोल रहा था आपको कि मान लीजिए मैं एमबीए फाइनेंस हूँ, एमबीए फाइनेंस है तो मैं यहाँ पे अप्लाई कर सकता हूँ, करेक्ट। एमबीए फाइनेंस है, मैं यहाँ पे भी अप्लाई कर सकता हूँ। अगर मैं इंजीनियर हूँ, सिर्फ इंजीनियर कोई भी डिसिप्लिन का, मैं यहाँ पे भी अप्लाई कर सकता हूँ। इंजीनियर है तो मैं यहाँ पे भी अप्लाई, अप्लाई कर सकता हूँ। और अगर मैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है तो मैं यहाँ पे भी अप्लाई कर सकता हूँ, लेकिन मुझे मैक्सिमम दो के लिए मैं अप्लाई कर सकता हूँ, ठीक है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर तीन के लिए अप्लाई कर सकता है, लेकिन वो मैक्सिमम प्रैक्टिकली रूल के हिसाब से दो जगह पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उसको डिसाइड करना है कि उसको क्या आता है। सिलेबस देख लीजिए, तीनों का सिलेबस देख लीजिए, देन यू कैन डिसाइड कि आप कहाँ पे अच्छे हैं। ये आप ही बता पाएंगे, मैं नहीं बता पाऊंगा आपको कि यार आपको कहाँ अप्लाई करना है, क्योंकि मैं कहूँगा कि करो आईटी में अप्लाई, आप कहते हैं मुझे प्रोग्रामिंग नहीं आती, यहाँ पे बहुत हाई लेवल की प्रोग्रामिंग होती है, तो वो आपको देखना पड़ेगा कि आपको क्या अच्छा आता है क्या नहीं आता है, ठीक है। चलिए, ये है आपका RBI Grade B का, ठीक है। RBI, जैसे मान लीजिए कोई एमबीए फाइनेंस है तो वो यहाँ पे भी अप्लाई कर सकता है और यहाँ पर भी अप्लाई कर सकता है फाइनेंस में, ठीक है। यहाँ पे देखो masters degree in finance, MBA finance है तो कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सिलेबस दिखाऊंगा तभी आपको डिसाइड करना है। अगर मैं जेनेरिक वे में बताऊँ, ये देखो ये हर एक को अपना डिसाइड करना, लेकिन जेनेरिक बताऊँ तो एमबीए फाइनेंस वाले यहाँ पे अप्लाई मत कीजिए, क्योंकि ये बहुत हाई लेवल का सिलेबस है, प्योर, प्योर इकोनॉमिक्स का सिलेबस है। और जिनका प्रॉपर एमए इकोनॉमिक्स हुआ है वो दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं और दोनों के लिए ट्राई भी कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी अच्छा गैप है, तो आप दोनों के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं depending upon your level of preparation. आप कब से पढ़ाई कर रहे हैं, अगर आज ही आपका पहला दिन है पढ़ाई स्टार्ट करने का तो फिर आपको कोई भी एक डिसाइड करना पड़ेगा।
अभी देखो मैं जो मैट्रिक्स की बात करूँ, ये मैट्रिक्स है। जैसे इंजीनियर, कॉमन इंजीनियर यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, ठीक है। लॉयर यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, यहाँ पे कर सकता है, SEBI लीगल के लिए कर सकता है। एमबीए फाइनेंस, ठीक है, यहाँ पे कर सकता है, यहाँ पे कर सकता है, जर्नलिस्ट के लिए कर सकता है, रिसर्च के लिए कर, चार जगह पे अप्लाई कर सकता है MBA finance. B plus MBA finance एक दो तीन चार पाँच जगह पे अप्लाई कर सकता है। बी प्लस एमबीए फाइनेंस है तो आप पाँच एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको SEBI में मैक्सिमम दो है, तो इसलिए प्रैक्टिकली वो भी चार जगह पे अप्लाई कर सकता है। B A B com B S C ये सबसे अनलकी लोग हैं क्योंकि ये सिर्फ RBI Grade B के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और वो भी अगर सिक्सटी परसेंट एग्रीगेट है तो, अदरवाइज फिर ये कहीं पे अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। इन पे बहुत अन्याय हो रहा है, लेकिन आप आवाज़ रेज करके फ़ायदा नहीं है क्योंकि हमने पॉलिटिकली हम एक्टिव नहीं हैं। हमें अप्रोच करना चाहिए, हमारे जो एमपी है उनको अप्रोच करना चाहिए, लेकिन हमने तो बता दिया भाई मैं किसके फेवर में हूँ, पहले ही बता दिया। अगर आप, मैंने एक पोस्ट लिखा था, अगर आप पहले ही बता देंगे आप कहाँ पे अप्लाई करने वाले तो आपको कोई पूछने वाला नहीं है, ठीक है। तो ये सबसे अनलकी लोग हैं, ठीक है। जाना चाहिए पॉलिटिकल पार्टी के पास और बोलना चाहिए कि भाई हमारे लिए कुछ करो, लेकिन हम नहीं करेंगे। M A M com M S C ये कर सकते हैं RBI जर्नलिस्ट के लिए। अगर आपका एम ए इकोनॉमिक्स है तो आप डी पी आर के लिए भी कर सकते हैं, आप SEBI जर्नलिस्ट के लिए भी कर सकते हैं, और एम ए इकोनॉमिक्स और एम कॉम वाले सी रिसर्च के लिए भी कर सकते हैं। C A, C S, C M A, C F A यहाँ पे कर सकते हैं, और SEBI जर्नलिस्ट और RBI जर्नलिस्ट की अप्लाई। तो ये मैट्रिक्स है, आप देख लीजिए आप कितने पोस्ट के लिए एलिजिबल है। आप जितने ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लीकेबल होंगे उतना आपका कंफ्यूजन हो जाएगा। उस एंगल में मैं B A, B com, B S C लोगों को अच्छा मानूंगा क्योंकि उनके पास एक ही ऑप्शन अवेलेबल है और बस उनको एक ही जगह पे फोकस करना है, तो आपका वो टाइम बच गया जिसमें बहुत सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो हमें क्या है, हमारी सिचुएशन में क्या अच्छा है वो लेके आगे बढ़ना है। अदर रो रोता नहीं बैठना है कि मैं ये नहीं कर सकता, वो नहीं कर सकता। देखो जो रोने वाले लोग हैं भाई कहीं पे भी रोएंगे, और जो रोने वाले नहीं है वो हर जगह पे खुशी लेने का ट्राई करेंगे, तो वो पर्सनल ट्रेट है। तो ये सबको पता चल गया क्या क्या है। अभी RBI Grade B का सिलेबस है as per the previous notification, क्योंकि अभी पूरा नोटिफिकेशन तो आया नहीं है, ठीक है, नया वाला। तो यहाँ पे क्या है, जिनको देखो अभी क्या है ना, अगर आपको सिर्फ RBI Grade B का भी प्रिपरेशन करना है, सिर्फ एक एग्जाम का, तो भी मैं फोकस करूंगा, सिर्फ प्रीलिम पे फोकस करो, बिल्कुल मत सोचो। अगर आपको सोच के टेंशन लेने की आदत है तो ले लो, अदरवाइज बहुत सिंपल मैं आपको डिसीजन मेकिंग सिखा रहा हूँ। सिर्फ फेज वन पे फोकस कीजिए क्योंकि वही इतना डिफिकल्ट है, तो आप अननेसेसरी आपकी एनर्जी है दस जगह पे डिवाइड मत कीजिए, और बिल्कुल भी मत पूछिए कि बाद में मैं प्रिपरेशन कैसे करूँ, सिर्फ कैसे आपका प्रीलिम्स निकलेगा वो सोचो, ठीक है। उसके बाद ये सिलेबस आपको पता है, मैं इसका भी सिलेबस दिखा देता हूँ RBI Grade B का। ये देखो RBI Grade B का जर्नलिस्ट का सिलेबस है। अभी बहुत लोगों को कंफ्यूजन है, ठीक है, कि SEBI जर्नलिस्ट और RBI जर्नलिस्ट का कैसे करें। तो अगर आप ये सिलेबस देखेंगे, ये फाइनेंस का सिलेबस है ये वाला, ठीक है, तो ये फाइनेंस का सिलेबस देखेंगे तो ये पूरा का पूरा आपको SEBI के फाइनेंस सेक्शन के लिए यूजफुल होगा।
ठीक है, SEBI के फाइनेंस अगर ये आप अच्छे से करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका SEBI फाइनेंस का सिलेबस हो जाएगा, जो SEBI के जर्नलिस्ट के सिलेबस में जो फाइनेंस का सेक्शन है उसका। ये RBI Grade B का ईएसआई का सिलेबस है, इसमें आपका 50% सिलेबस हो जाएगा। RBI में जो इकोनॉमिक्स का सेक्शन है उसका 50% हो जाएगा। वो क्या है मैं आपको आगे दिखाता हूँ। ये देख लिया, इंग्लिश का पेपर सब जगह पे कॉमन है, ये अच्छा है आपका, तो आपको कहीं पे भी ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मैनेजमेंट है, ये RBI का मैनेजमेंट है, इसका आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे तो SEBI में जो मैनेजमेंट सेक्शन है वो भी आपका ऑटोमेटिकली हो जाएगा, तो उसकी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अभी SEBI जर्नलिस्ट देखते हैं, यहाँ पे आ, बहुत लोगों को टेंशन है, मैं यहाँ पे बताता हूँ, आप कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं या नॉन कॉमर्स के हैं, दोनों के लिए मैं बताऊँगा। अभी देखिए, अगर आप कॉमर्स के हैं नॉन कॉमर्स के तो उसके लिए कैसे, अभी पहले नॉन कॉमर्स के बारे में देखते हैं। अगर आप नॉन कॉमर्स से हैं तो आपको मैनेजमेंट ऐसा करना है, ज़बरदस्त करना है कि भाई हंड्रेड परसेंट मार्क आ जाए, लोगों को आते भी है, ठीक है, अच्छा प्रिपरेशन करना है। देखो मेहनत तो करनी पड़ेगी, ऐसा मत बोलो कि भाई मुझे मेहनत नहीं करनी, मुझे सिलेक्शन चाहिए, तो फिर आप भूल जाइए, मेहनत तो करनी पड़ेगी। उसके बाद फाइनेंस वाला सेक्शन है, यहाँ पे भी हंड्रेड परसेंट मार्क्स मिलते, क्योंकि ये इतना डिफिकल्ट नहीं है, आप अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। कंपनीज एक्ट है, इसको मैं इजी कहूँगा क्योंकि यहाँ पे मेमोराइजेशन की बात है, अंडरस्टैंडिंग का इतना यहाँ पे स्कोप नहीं है और उतनी ज़रूरत भी नहीं है, तो ये इजी लेवल कहूँगा। अगर आप यहाँ अच्छा प्रिपरेशन करेंगे तो 80 टू 90 परसेंट यहाँ पे आप कवर कर सकते हैं सिलेबस, ठीक है। ये इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन है, ए वाला, ये बहुत डिफिकल्ट है because ये कोर इकोनॉमिक्स का पार्ट है, जिनका अगर एम ए इकोनॉमिक्स हुआ है उनके लिए ईजी होगा, बाकी अदरवाइज लोगों के लिए डिफिकल्ट है। आपको यहाँ पे 50% तक मार्क आ सकते हैं अगर आप अच्छे मेहनत करेंगे तो। ये जो नीचे वाला पोर्शन है बी वाला, इसको मैं मॉडरेट कहूँगा, 80 टू 90% मार्क्स यहाँ पे मिलेंगे। ये इजी है, costing is very easy, it is like mathematics, कुछ फॉर्मूले हैं, यहाँ पे भी आपको 80 टू 90% मार्क मिल सकते हैं। और ये कॉमर्स अकाउंटेंसी, ये भी मॉडरेट है, मॉडरेट टू डिफिकल्ट कहूँगा, यहाँ पे आपको 60 टू 70% मार्क मिल सकते हैं। इसका मतलब है अगर आप नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से है तो आप 85 टू 90% सिलेबस पे कमांड कर सकते हैं और वो करने के बाद एग्जाम में आपको 75 टू 80% मार्क मिल सकते हैं अगर आप नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं तो। अगर आप कॉमर्स के बैकग्राउंड है, कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं तो आपको थोड़ा सा एडवांटेज मिल गया है 5-10% का, तो आप 90 टू 95% सिलेबस आप अच्छे से कवर कर पाएंगे, क्योंकि प्योर इकोनॉमिक्स आपको नहीं हो आएगा ज़्यादा अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड से है तो, क्योंकि ये डिफिकल्ट लेवल का है, ठीक है। और बाकी आपका अगर 90 टू 95% का कवरेज करेंगे, सिलेबस आपको समझ में आएगा, आपको 80-85% मिल सकते हैं। ये कब है? जब आप सिंसियर पढ़ाई कंसिस्टेंट बेसिस पे करने के लिए रेडी है तो। और इसी तरीके से आपको फोकस करना है, यानी कि इसका मतलब क्या है, आप जब पढ़ाई करेंगे तो आपको ये इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन, इस पे ज़्यादा एनर्जी नहीं लगानी है और कॉमर्स अकाउंटेंसी पे ज़्यादा एनर्जी नहीं लगानी है। जितना आपको कोर्स में प्रोवाइड किया, कोई भी कोर्स ले लो, एक्स वाई जेड कोई भी ले लो, वहाँ पे लिमिटेड एनर्जी यहाँ पे स्पेंड करो, पूरी एनर्जी यहाँ पे लगानी है, यहाँ पे लगानी है, यहाँ पे लगानी है, कंपनीज एक्ट पे लगानी है और ये नीचे वाला पोर्शन यहाँ पे लगानी है। इस तरीके से आपको प्रिपरेशन करना पड़ेगा। और ये और RBI Grade B का है उसमें आप 40-50% ओवरलैपिंग देख सकते हैं। इंग्लिश का भी पेपर है, ये, अ, उस मैनेजमेंट है, फाइनेंस है। और अगर आप देखेंगे जो रिजल्ट आया है उसमें 1/3 इंजीनियर्स है जिनका कॉमर्स बैकग्राउंड नहीं है, उसके बाद C A, C F A, C M A, C S वाले जो लोग हैं वैसे 1/3 लोग हैं, और 1/3 लोग ऐसे हैं कि जो अलग अलग पोस्ट ग्रेजुएट डिग्रीज है, उसमें आर्ट्स के भी है, कॉमर्स के भी है, साइंस के भी है, बाकी डिसिप्लिन के है, यानी कि सब लोगों को यहाँ पे इक्वल चांस मिल रहा है। ठीक है, ये हो गया SEBI के बारे में। SEBI रिसर्च का सिलेबस देख लो, यहाँ पे सिलेबस देख लो, ये एमबीए फाइनेंस के लोग यहाँ पे एलिजिबल है, लेकिन वो ये सिलेबस की पढ़ाई नहीं कर सकते, बहुत डिफिकल्ट है। और यहाँ पे सिर्फ 2 सीट है, तो यहाँ पे आपको देखना है कि भाई मैं कहाँ पे एनर्जी लगाऊँ। अगर आप एमबीए फाइनेंस है तो जर्नलिस्ट पे लगाओ, यहाँ पे मत लगाओ, सिर्फ 2 पोस्ट है और 2 पोस्ट में भी कौन से कैटेगरी को क्या जाएगी हमें नहीं पता। अगर मोस्टली को आप कोई भी कैटेगरी से हो, मैक्सिमम आपको 1 सीट मिलेगी, अदरवाइज 0 मिलेगी, तो वो देख लो आप उस हिसाब से। 2 ही सीट है तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे ज़्यादा एनर्जी लगानी चाहिए, प्रैक्टिकल डिसीजन मेकिंग करना चाहिए। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में भी दो, दो वैकेंसी है, आप सिलेबस देख लीजिए और देखिए कि आपने इंजीनियरिंग में कैसे पढ़ाई की। अगर आपको ये सारे पे कमांड है तो आप इलेक्ट्रिकल के लिए कर सकते हैं। फिर से वही है कि आप कोई भी कैटेगरी से हो मैक्सिमम आपको 1 सीट मिलेगी, अदरवाइज 0 सीट हो सकती है। तो आपको सब लोगों को एक सीट के लिए फाइट करना पड़ेगा। अगर आपकी कैटेगरी की सीट नहीं तो आप जनरल के लिए फाइट कर सकते हैं, एक सीट मिलेगी, आपको डिसाइड करना है अप्लाई करना है या अप्लाई करना है। ऑफिशियल लैंग्वेज यहाँ पे भी सेम है, यहाँ पे भी 2 सीट है, तो आप डिसाइड कीजिए कि आपको यहाँ पे क्या करना है। ठीक है, SEBI IT, और SEBI IT में क्या है, बहुत डीप लेवल पे प्रोग्रामिंग पूछा जाता है, तो कोई भी इंजीनियर यहाँ पे एलिजिबल है, मतलब सिविल का है, केमिकल का है, कोई भी भर सकता है, लेकिन आपको प्रोग्रामिंग अगर आती है अच्छी तरीके से तो ही यहाँ पे जाना है, अदरवाइज यहाँ पे नहीं जाना है। तो यानी कि अगर आप कंप्यूटर इंजीनियर हो, आईटी हो, आपको अच्छी प्रोग्रामिंग आती है तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपके पास उतना एनर्जी है, सेल्फ कॉन्फिडेंस है, तो आप जर्नलिस्ट के लिए भी कीजिए और यहाँ पे भी आप कर सकते हैं। ठीक है, तो फिर आपको देखना है कि यार RBI का करना है या SEBI के 2 करने हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपका कैपेसिटी, आपका इंटरेस्ट और आपका एक्सपर्टीज, इसके बेसिस पे करना है। ये है RBI डीपीआर। अगर आप एमबीए फाइनेंस है तो आप RBI जर्नलिस्ट भी दे सकते हैं और ये डीपीआर भी दे सकते हैं, लेकिन ये सिलेबस देख लीजिए, काफ़ी डीप लेवल का सिलेबस है, एम ए इकोनॉमिक्स लेवल का है, जे एन यू, डी यू, ऐसे जो टॉप की यूनिवर्सिटी है, दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, उसके लेवल का सिलेबस है। सिलेबस के बेसिस पे आप डिसाइड कर सकते हैं, लेकिन जिनका एम ए इकोनॉमिक्स है उसको मैं सजेस्ट करूंगा कि आप दोनों दीजिए, RBI जर्नलिस्ट भी दीजिए और या RBI डीपीआर भी दीजिए, और उसी बेसिस पे अलग से पढ़ाई मत कीजिए, आप SEBI का जो जर्नलिस्ट है उसको भी कर सकते हैं अगर आपने आपके कॉलेज टाइम में एम ए इकोनॉमिक्स का पढ़ाई बहुत अच्छे तरीके से किया है तो। ठीक है, तो फाइनली यहाँ पे अभी आपको समझ में आया होगा, ये डिसीजन आपको लेना है, मैं आपके लिए नहीं बता सकता कौन सा इजी है कौन सा डिफिकल्ट है। मैं तो कहूँगा कि चलो SEBI I T दो, आप बोले कि सर मुझे सी सी प्लस प्लस कुछ नहीं पता, तो फिर आप नहीं दे सकते, करेक्ट। सो कौन सा डिफिकल्ट है ये सारा इन्फॉर्मेशन आपके सामने है, ठीक है, उसके बेसिस पे डिसाइड कीजिए, क्योंकि यहाँ पे हर पर्सन जो है कम से कम एक दो पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, कुछ कुछ लोग चार के लिए भी कर सकते हैं, लेकिन आपको बहुत कॉन्शियस डिसीजन पहले वो डिसीजन लेना है कि कहाँ पे अप्लाई करना है, ठीक है। आपने देखा होगा मैंने नाबार्ड का फाइनेंस के टाइम पे इंटरव्यू लिया, तो उन्होंने कहा कि सर मैंने आपका सुना, क्योंकि मैंने पहले तीन बार जर्नलिस्ट नहीं निकाल पाया, आपने इस बार कहा कि फाइनेंस दो और मैंने उसी पे फोकस किया और मेरा निकल गया। नाबार्ड में तो ईजी है क्योंकि आपको एक ही डिसाइड करना है, यहाँ पे ऐसा नहीं है। SEBI में तो उन्होंने कॉम्प्लिकेट कर दिया, वो बोल रहे करो दो को अप्लाई, तो आपका मन नहीं मान रहा है कि मैं एक को करूँ या दो को करूँ। और जो लोग पूछेंगे यहाँ पे कि सर मैं कि, किसके लिए करूँ, उसको तो भाई एक ही करना है। जो लोग मुझे पूछेगा, कल भी मैंने दो तीन लोगों को कहा, अगर आप पूछ रहे हैं कि सर मैं दो के लिए कैसे करूँ, इसका मतलब है यू आर नॉट रेडी, तो आपको एक ही करना है। जिन लोगों को डाउट है उनको एक ही करना है, क्योंकि एक एग्जाम का प्रिपरेशन करना भी बहुत मॉन्यूमेंटल काम है, तो आप दो तीन चार हैंडल नहीं कर सकते, तो ये समझिए आप, ठीक है। तो मैं बहुत टाइम से बोल रहा हूँ कि ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम निकालना, स्पेसिफिकली रेगुलेटरी बॉडी, पढ़ाई का रोल सिर्फ वन थर्ड है, आपका माइंडसेट स्ट्रेटेजी का रोल वन थर्ड है, और एग्जाम के दिन दो घंटे में, तीन घंटे में, चार घंटे में जो होता है एग्जाम, उसमें क्या करेंगे उसका रोल वन थर्ड है। तो पहले डिसीजन मेकिंग कर लो, फिर पढ़ाई पे आ जाओ, और फिर एग्जाम के दिन कैसे करना वो हम आगे देखेंगे, ठीक है। अभी जो सिलेबस के बारे में उन्होंने दिया है वो क्या, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, क्या क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, ठीक है। मैं किसी से पूछता हूँ, तब तक आप ये जो सिलेबस दिया हुआ है उसी के बेस पे जाइए, बिल्कुल टाइम वेस्ट मत कीजिए। कुछ लोगों ने छोड़ दिया कि भाई मैं तेरह अप्रैल तक वेट करूंगा, वो बताएंगे तब मैं करूंगा। कुछ लोग बोलेंगे जब तक हॉल टिकट नहीं आता मैं पढ़ाई नहीं करूंगा, ऐसे भी लोग हैं। तो आपको बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करना है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आई है, इसका यूटिलाइज करना है। आप क्या करने वाले हैं कमेंट सेक्शन में वो पूछिए। अगर आप मुझे पूछ रहे हैं कि सर मैं दोनों के लिए करूँ, तो उसका आंसर नो है, आप एक को ही डिसाइड करना है, और वो कौन सा करना है वो आप खुद ही बता सकते हैं, ठीक है। Thank you for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.